Algrow Decodingyt और Step grow ने अच्छी Video editing के जरिए न सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हजारों के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए। तो चलें आज की इस वीडियो के अंदर algrow Decodingyt और Step grow जैसी Video editing आपको mobile पे करना सिखाता हूँ, वो भी स्टेप बाय स्टेप। ये वीडियो थोड़ी लॉन्ग होने वाली है, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। I am sure कि अगर आप ये वीडियो एक से दो बार देख लेते हैं तो आप भी प्रो लेवल की एडिटिंग अपने mobile में कर सकते हैं। ये सारी Video editing हम capcut पे करने वाले हैं और अगर आपके पास capcut नहीं काम करता तो आप उस पर वीपीएन लगा के भी उसे यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो यही सारी ट्रिक्स आप किसी भी एप्लीकेशन में यूज़ करके आप इजीली Video editing कर सकते हैं। मैं आपको ये वीडियो 10 स्टेप्स के अंदर सिखाऊंगा और वो 10 स्टेप्स ये हैं। इस वीडियो को बनाने में मुझे पूरे 12 दिन लगे हैं, जिसमें से 6 रातें तो मैंने जाग कर भी वीडियो एडिट की है। सो प्लीज़ मेरी मेहनत का ख्याल करते हुए इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें। स्टेप 1 के अंदर हम अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करेंगे और ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए मैं जाऊंगा capcut के अंदर। आप कोई भी अपनी एप्लीकेशन के अंदर अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। capcut को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट को क्लिक करूँगा और उसके बाद इसके अंदर कोई भी फ़ोटो इसके अंदर ऐड कर दूंगा ताकि फिर मैं इसमें अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकूँ। और नीचे प्लस ऐड ऑडियो पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर नीचे रिकॉर्ड पे क्लिक करूंगा। अब वो स्क्रिप्ट जो मैंने इस ऑडियो के लिए लिखा है, अब मैं वो यहाँ पे बोलूँगा अपनी ही आवाज़ के अंदर और अपने स्टाइल में। Algrow Decodingyt और Step grow ने अच्छी Video editing के जरिए न सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हज़ारों के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए। अच्छी Video editing से आपका ऑडियंस रिटेंशन तो बढ़ता ही है, लेकिन उसके साथ आपके बहुत सारे सब्सक्राइबर भी आपको मिलते हैं। तो चलें आज की इस वीडियो के अंदर algrow Decodingyt और Step grow जैसी Video editing आपको mobile पे करना सिखाता हूँ, वो भी स्टेप बाय स्टेप। अब स्टेप नंबर 2 के अंदर हम अपनी इसी ऑडियो को एक्सपोर्ट करेंगे और इसको एआई के जरिए इन्हेंस करके अपनी ऑडियो को बिल्कुल प्रोफेशनल बनाएंगे ताकि इसके बैकग्राउंड में जो नॉइज़ आ रही है वो ख़त्म हो जाए। तो सबसे पहले हम इसको कर लेते हैं एक्सपोर्ट और इसके बाद आ जाते हैं हम गूगल क्रोम के अंदर और यहाँ पर हम लिखते हैं अडोबे पॉडकास्ट। सबसे पहली वेबसाइट पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर आने के बाद क्विक टूल्स के अंदर जाके हम सबसे पहले इन्हेंस स्पीच को क्लिक करते हैं। उसके बाद अपलोड पे क्लिक करके हम वो वाली अपनी ऑडियो जो कि हमने रिकॉर्ड की थी, चाहे वो वीडियो के फाइल में भी है, वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे शो हो रही है, मैं इसको क्लिक करता हूँ और क्लिक करके इसको अपलोड कर देता हूँ और थोड़ी ही देर के अंदर ये इन्हेंस होके हमारे पास आ जाएगी। 3 से 4 मिनट लेने के बाद ये हमारी ऑडियो इन्हेंस हो चुकी है। अब हम इसको यहाँ पे जूम इन करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये ब्लू वाले को अगर आप क्लिक करेंगे तो ये अब ऑफ होने के बाद हमारी वो वाली ऑडियो हमें सुनाएगा जो कि इन्हेंस नहीं थी। अब हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड करने के बाद डाउनलोड्स में जाके इसको हम रीनेम कर देते हैं।
स्टेप नंबर थ्री के अंदर हम अपनी ऑडियो को कटिंग करके बिल्कुल और ज़्यादा क्लीन बनाएंगे। उसके लिए दोबारा हम जाते हैं capcut के अंदर और वो जो हमने प्रोजेक्ट पहले वहाँ पे सिलेक्ट किया था उसको क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद साउंड कलेक्शन के अंदर तमाम की तमाम ऑडियो जो हमारी पहले रिकॉर्ड थी उसको डिलीट कर लेते हैं। अब डिलीट कर लेने के बाद यहाँ पे साउंड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक करेंगे और फ्रॉम डिवाइस इसको हम क्लिक करके यहाँ पे हम वो वाली ऑडियो इसके अंदर इंपोर्ट कर देंगे। ये वाली ऑडियो यहाँ पे इंपोर्ट करने के बाद इसको सिलेक्ट करेंगे, वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे और इसका वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा देंगे ताकि ये हमारी ऑडियो थोड़ी सी अच्छी हो जाए। और इसके बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे, उसके थोड़ा सा जूम इन करते हैं। जूम इन करने के बाद आप जो देख रहे हैं यहाँ पे ये थोड़ा सा खाली एरिया है, इसके बाद ये थोड़ा सा खाली एरिया है। इस तरह से जितने भी इसके अंदर खाली एरिया हैं आप उसको कटिंग कर लें। कटिंग करने का तरीकाकार क्या है, आप जहाँ पे जाके वो आपकी ऑडियो का जो ऊंचा हिस्सा है जहाँ ख़त्म होता है, जैसे कि ये जहाँ पे ख़त्म हो रहा है उसको आप वहाँ पे अपने ये कर्सर जाके रोकेंगे, स्प्लिट पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे जहाँ पे ऑडियो शुरू होने वाली है उससे थोड़ा सा पहले आप दोबारा स्प्लिट कर देंगे। अब आपका सेंटर का हिस्सा बचा, आप इसको सिलेक्ट करें और डिलीट कर दें। इस तरह से आपकी ऑडियो का गैप जो है डिलीट हो जाएगा। दोबारा से अपनी जो नेक्स्ट वाली ऑडियो है और उसके बाद इसको उसके साथ मिला दें पहले वाली ऑडियो के साथ। अब देखें आपकी ऑडियो पहले वाली ऑडियो के साथ मिल चुकी है। इसी तरह से पूरी ऑडियो के अंदर जो खाली स्पेस है उसको कटिंग कर लेते हैं। ऑडियो कटिंग करने के बाद हमारी ऑडियो रेडी है। स्टेप नंबर फोर है स्टॉक फुटेजेस। स्टॉक फुटेजेस अपनी वीडियो में ऐड करने से पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि कौन सी जगह पे आपको टेक्स्ट और कौन सी जगह पे आपको ओवरलेज यूज करने हैं और कौन सी जगह पे अपनी बात से मैच करने वाली आपको स्टॉक फुटेजेस यूज करनी है। तो उसके लिए हम जाते हैं सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउजर के अंदर और वहां से हम सर्च करते हैं पेक्सल डॉट कॉम के लिए और यहाँ पे हम सर्च करेंगे मोशन बैकग्राउंड। यहाँ पे हम वीडियो को क्लिक करते हैं, फिल्टर को क्लिक करते हैं और ओरिएंटेशन के अंदर हम अगर आपको लॉन्ग वीडियो बनानी है तो हॉरिजॉन्टल, अगर शॉर्ट वीडियो बनानी है तो आपको वर्टिकल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको जो भी मोशन बैकग्राउंड पसंद आए वो आप डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने का सिंपल तरीका है, आप उसको क्लिक करेंगे, ऊपर फ्री डाउनलोड लिखा हुआ आ रहा है, आप इसको क्लिक कर रहे हैं, आपकी स्टॉक फुटेज डाउनलोड हो जाएगी। अब यहाँ से हम जाते हैं capcut के अंदर और उस प्रोजेक्ट में जाते हैं जिसमें हमने अपनी वॉइस ओवर को कट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे हम प्लस का बटन क्लिक करते हैं और उस वाले स्टॉक फुटेज या बैकग्राउंड को मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ जो मुझे यहाँ पे डालनी है। अब यहाँ से मैं प्ले करके सुन लेता हूँ कि कहाँ तक मुझे अपना मोशन बैकग्राउंड रखना है, क्योंकि मैं यहाँ पे ओवरलेस का यूज़ करूँगा या टेक्स्ट का यूज़ करूँगा।
Algrow Decoding YT और Step grow ने।
तो यहाँ तक मैं अपना मोशन बैकग्राउंड रखता हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं एक टेक्स्ट का या फिर ओवरले का यूज़ करूँगा। इसके बाद बाकी बैकग्राउंड को हम यहाँ पे स्प्लिट करते हैं और डिलीट करके इसको सारा कट कर देते हैं ताकि हम मजीद यहाँ पे फुटेज हमें नहीं चाहिए। अब इससे बात की हम अपनी ऑडियो सुनते हैं और जो हम बोल रहे हैं उससे मैच करके हम यहाँ पे स्टॉक फुटेज ऐड करेंगे
अच्छी Video Editing के ज़रिए।
अब यहाँ पे मैंने कहा अच्छी Video Editing के ज़रिए, तो दोबारा जाते हैं क्रोम के अंदर और वहाँ पर लिखते हैं Video Editing.
स्टॉक फुटेज डाउनलोड करने के बाद दोबारा हम जाएंगे capcut के अंदर और वहाँ पर जाके हमने प्लस को क्लिक करना है। वो वाली स्टॉक फुटेज जो हमने डाउनलोड की है उसको हम यहाँ पे एचडी में ऐड कर देंगे और एक दफ़ा फिर सुनकर देखते हैं, जहाँ पर हमें स्टॉक फुटेज चाहिए वहाँ से भी इसको कट कर देंगे।
और Step grow ने अच्छी Video editing के ज़रिए
अब जहाँ पे कहा है कि अच्छी Video editing के ज़रिए, यहाँ पे हम अपने स्टॉक फुटेज को सिलेक्ट करेंगे, स्प्लिट करेंगे और डिलीट कर देंगे। फिर इसके बाद की हम ऑडियो सुनते हैं।
ना सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया,
अब यहाँ पे बोला है ना सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया, तो यहाँ पे हमें वो स्टॉक फुटेज दिखानी है जिसके अंदर कोई चैनल वायरल हो रहा हो या उसके व्यूज़ बढ़ रहे हो। अब उसके लिए हम जाएंगे क्रोम ब्राउज़र के अंदर और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद हम यहाँ पे सर्च करेंगे वायरल फुटेजेस या फिर हम ये सर्च करेंगे वायरल वीडियो वायरल। अब कुछ फुटेजेस होती हैं जो कि आपको पैक्सल या किसी वेबसाइट पे नहीं मिलने वाली, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ जिफ का। तो जिफ फाइल यूज़ करने के लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा गिफी। ये देखिए मैंने यहाँ पे गिफी सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर के अंदर और वहाँ पे जाके आप लिखेंगे गिफी और यहाँ पे आपको ये सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद इसको हम जाएंगे गिफी पे। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे हम जो भी लिखेंगे उसकी हमें जिप फाइल मिल जाएगी और उसको हम अपनी वीडियो के अंदर ऐड कर सकते हैं। हम सर्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम यूट्यूब लिख लेते हैं और यूट्यूब को हम सर्च कर लेते हैं। यूट्यूब को जैसे सर्च करेंगे, यूट्यूब के किसी भी आइकन को क्लिक करें और अब आपको रिलेटेड वीडियोस के अंदर यूट्यूब से रिलेटेड और सोशल मीडिया से रिलेटेड बहुत सारे स्टॉक फुटेजेस और जिप फाइल के अंदर मिल जाएंगे। तो यहाँ से सर्च करके मैं अपनी पसंद की यहाँ पे जो मुझे मेरी लगता है कि मेरी वीडियो के साथ मैच हो रही है, मैं इसको डाउनलोड कर लूँगा। और सिंपली डाउनलोड करने के लिए आप इस तीर वाले आइकन को क्लिक करेंगे और सेव जिप कर लेंगे। ऊपर लिखा आ रहा आपकी जिफ सेव हो चुकी है। अब हम जाएंगे सीधा अपने capcut के अंदर और वहां पर इस जिफ को ऐड कर देंगे। ये हमें फोटोज के अंदर मिलेगी। इसको ओके करते हैं और एचडी के अंदर इसको ऐड कर लेते हैं।
ना सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हज़ारों के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए।
यहाँ पे वीडियो को प्ले करने के बाद मुझे आइडिया हो रहा है कि इसके अंदर मैं एक और जिप को भी ऐड कर सकता हूँ ताकि अपनी वीडियो को और इन्हेंस करूँ। तो उसके लिए मैं जाता हूँ दोबारा जिप के अंदर और वहाँ पर जाके मैं उस वाले स्टॉक फुटेज को ऐड करूँगा जिसके अंदर बहुत ज़्यादा व्यूज़ को राइज होता दिखा रहे हैं। अब इस वाले स्टॉक फुटेज को मैं ये शेयर पे क्लिक करते हुए इसको सेव जिफ कर लेता हूँ। अब दोबारा जाते हैं अपने capcut के अंदर और capcut में प्लस को क्लिक करेंगे और उस वाले जिप को ऐड कर लेंगे जो अभी दोबारा हमने ऐड किए और उसको आप प्ले करके सुनते हैं।
एडिटिंग के ज़रिए न सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया।
अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो इसका साइज़ बहुत छोटा है। इसके साइज़ को एक्सपेंड करने के लिए अपनी जो स्टॉक फुटेज है उसको क्लिक करके रखते हैं। क्लिक करने के बाद इसको दोनों हाथों से पिंच करके जूम इन करेंगे। अब जूम इन करने के बाद ताकि हमारे स्क्रीन के अंदर फिट हो जाए और उसके बाद अब इसको प्ले करके सुनते हैं।
ज़रिए न सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हज़ार के ज़रिए न सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हज़ारों के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए।
अब यहाँ तक हमारी ये बात पूरी होगी। अब इसके बाद हम एक और स्टॉक फुटेज ऐड करेंगे, उसके लिए हम सुन लेते हैं।
चलें आज की इस वीडियो के अंदर।
तो यहाँ पे मैं बोल चलें आज की इस वीडियो के अंदर, तो इसके अंदर हम किसी वीडियो का एक रेफरेंस ले लेंगे, वो उसके लिए हम जाएंगे क्रोम ब्राउज़र के अंदर। यहाँ पे हम जाके लिखेंगे वीडियो। यहाँ पे हम इस वीडियो को क्लिक करते हैं और उसको फ्री डाउनलोड कर लेते हैं। अब डाउनलोड करने के बाद फिर से हम जाते हैं अपने capcut के अंदर और यहाँ पे प्लस का आइकन को क्लिक करते हैं, वीडियो में जाते हैं और वो वाली वीडियो हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं जो कि अभी हमने डाउनलोड की है। और यहाँ पे एक दफ़ा फिर से इसको सुन लेते हैं ताकि हमें सिर्फ वहीं पे लगानी जहाँ तक हमने इसकी इसके बारे में बोला है।
आज की इस वीडियो के अंदर।
अब जहाँ पे इस इसमें मैंने बोला है यहाँ पे इस वीडियो के अंदर, तो यहाँ पे हम इसको क्लिक करेंगे, स्प्लिट करेंगे और बाकी की वीडियो को डिलीट कर देंगे। इसके बाद हमने जिक्र किया algrow Decodingyt और Step grow का। अगेन यहाँ पे एक मोशन बैकग्राउंड लगाएंगे और इस बार अगर हमने पहले स्टार्ट के अंदर अगर हमने ओवरलेज लगाने हैं तो यहाँ पे हम टेक्स्ट लगाएंगे। अगर स्टार्ट में हमने टेक्स्ट लगाया तो यहाँ पे हम ओवरलेज का यूज़ करेंगे, तो उसके लिए हमें मोशन बैकग्राउंड चाहिए।
Algrow Decodingyt और Step grow जैसी Video editing आपको।
अब यहाँ पर मैंने लिखा है algrow Decodingyt जैसी, यानी कि तो यहाँ पे मुझे एक मोशन बैकग्राउंड चाहिए। तो मोशन बैकग्राउंड के लिए दोबारा से जाते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र के अंदर और वहाँ से एक अच्छा सा मोशन बैकग्राउंड डाउनलोड कर लेते हैं। अपना मोशन बैकग्राउंड डाउनलोड होने के बाद हम दोबारा जाते हैं अपने capcut के अंदर, यहाँ से प्लस पे क्लिक करते हैं और उस वाले बैकग्राउंड को हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और एक दफ़ा फिर से सुन लेते हैं।
अंदर algrow Decodingyt और Step grow जैसी।
अब यहाँ पे इसके आगे मैं बोलने वाला हूँ जैसी Video editing, तो इसलिए इसको यहाँ पे स्प्लिट कर लेते हैं और बाकी पार्ट को डिलीट करके यहाँ पर आगे उससे मैच वाली स्टॉक फुटेजेस डाउनलोड करते हैं।
Video editing आपको mobile पे कर।
अब यहाँ पे मैंने बोला Video editing mobile पे करना, तो इसके लिए हम दो स्टॉक फुटेजेस डाउनलोड करेंगे, एक Video editing का और एक mobile का। डाउनलोड हो जाने के बाद हम चलते हैं यहाँ पे capcut के अंदर और यहाँ पे ऐड पे क्लिक करते हैं और सबसे पहले हम वो वाली स्टॉक फुटेज लेके आएंगे जो कि हमने जिफी से डाउनलोड की थी Video editing की, और यहाँ पर इसको अपनी बात से मैच करता हुआ रखेंगे, बाकी काट देंगे।
और Step grow जैसी Video editing आपको।
अब यहाँ पे मैं क्लिक करके इसको स्प्लिट कर देता हूँ और बाकी को डिलीट कर देता हूँ क्योंकि इससे आगे मैं mobile की बात करने वाला हूँ।
यहाँ पे दोबारा प्लस को क्लिक करते हैं, वीडियो में जाते हैं, mobile में जो एडिट कर रहे हैं उसकी हम वीडियो यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं।
आपको mobile पे करना सिखाता हूँ वो भी स्टेप बाय स्टेप। आपको mobile पे करना सिखाता हूँ।
यहाँ पे हम यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे हम अपने स्टॉक फुटेज को क्लिक करके स्प्लिट करके डिलीट कर देंगे, क्योंकि इसके बाद एक और मोशन बैकग्राउंड लगाएंगे जिसके अंदर हम ये लिखेंगे step by step,
step by step.
यहाँ पे एक स्टॉक फुटेज को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद इसको लास्ट में जहाँ पे हमारी ऑडियो ख़त्म हो रही है, अब यहाँ से हम इसको स्टॉप करते हैं और ऑडियो को क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ चला जाएगा जहाँ पे हमारी ऑडियो ख़त्म हुई है।
वो भी स्टेप बाय स्टेप।
तो इसको हम स्टॉक फुटेज को क्लिक करते हैं, स्प्लिट पे क्लिक करते हैं और इसको डिलीट कर देते हैं। अब ये हमारी डिलीट हो चुकी है। तो इस तरह से अब हमारी एक वीडियो का स्टॉक फुटेजिंग एंड हो चुकी है। अब इसके बाद ओवरलेज और दूसरे स्टेप्स आएंगे। स्टेप नंबर फाइव है एडिंग टेक्स्ट, और टेक्स्ट ऐड करने के लिए हमें दोबारा से अपनी फुटेज को एक दफ़ा अच्छे से सुनना है और सुनने के बाद ये डिसाइड करना है कि कौन से पार्ट में हमें टेक्स्ट लगाने हैं और उसी पार्ट में हम टेक्स्ट लगाएंगे। अब इसके अंदर क्योंकि हमने Decodingyt और algrow के बारे में स्टार्ट में बात की है, तो यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ कि मैं कुछ ओवरलेज वगैरह लगाऊँ, तो इसलिए नेक्स्ट टाइम मैं यहाँ पे बात करता हूँ algrow Decodingyt के बारे में। तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे टेक्स्ट लगा दूँ और लास्ट में भी स्टेप बाय स्टेप का भी एक जो है वो मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे भी टेक्स्ट लगा दूँ। तो इसके लिए हम शुरू करते हैं यहाँ से, और यहाँ पे पहले सुनते हैं हम यहाँ बोल क्या रहे हैं, तो उसी हिसाब से हम यहाँ पे टेक्स्ट को लगाएंगे।
Algrow Decodingyt और Step grow जैसी वीडियो एडिट।
तो यहाँ पे मैंने बोला algrow Decodingyt और Step grow,
Decodingyt और Step grow.
तो यहाँ पे अभी हम वही लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखने के लिए हम सबसे पहले हम टेक्स्ट को क्लिक करते हैं। टेक्स्ट को क्लिक करने के बाद ऐड या प्लस टेक्स्ट को हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे वो चीज़ हम लिखते हैं। ये algrow लिखने के बाद अब हम स्टाइल पे या फॉन्ट्स पे क्लिक करके जो दिल करे आप यहाँ से फॉन्ट उठा सकते हैं, जो आपको पसंद आए, जो आपको लगे कि आपकी वीडियो के हिसाब से मैच करेगा। लेकिन मैं आपको एक मशवरा दूंगा कि यहाँ से आप कोशिश करें सिर्फ अच्छे फॉन्ट्स को इस्तेमाल करें और उसका कलर बैकग्राउंड वगैरह भी अच्छा ही ऐड करें। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और बड़ा करने के बाद मैं इसको स्टाइल पे क्लिक करता हूँ और अलग-अलग स्टाइल को यहाँ पे मैं चेक करके देखूंगा कि मेरी वीडियो के हिसाब से कौन सा स्टाइल ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वो ब्लैक में अच्छा लग रहा है, वाइट में अच्छा लग रहा है, या जिसमें भी अच्छा लग रहा है वो यहाँ पे हम ऐड करेंगे। अब यहाँ पे अपने टेक्स्ट को अपने हिसाब से सेट करने के बाद अब इसको हम देते हैं एक एनिमेशन, ताकि हमारा टेक्स्ट किस तरह से आना चाहिए।
Algrow
यहाँ से आप इसका थोड़ा सा टाइम ड्यूरेशन भी कम से ज़्यादा कर सकते हैं अपने एनिमेशन का।
Algrow algrow decoding Y
अब इसी तरह से अब इसको दोबारा क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। नीचे से ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं, तो हम ऑप्शन को क्लिक करते हुए इसको यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे और इस कॉपी को हम इसके आगे लगा देंगे Decodingyt के लिए।
Decoding algrow decoding.
अब यहाँ से इसको हम दोबारा क्लिक करते हैं, डबल टैप करेंगे और यहाँ पे आप Decodingyt लिखेंगे। दोबारा से अब हम जूम आउट करेंगे इसको दोनों साइड से पिंच करके, जैसे पिक्चर को जूम आउट या जूम इन किया जाता है mobile पर वैसे ही।
Algrow decoding Y algrow decoding Y
अब यहाँ पर ये थोड़ा सा सेंटेंस लंबा है तो हम इसको दोबारा से ड्रैग करके इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और अब सुनते हैं।
algrow decoding YT algrow decoding YT step grow
अब यहाँ पे इस कह रहा है Step grow जैसे, तो हम यहाँ पे पहले Step grow लिख लेते हैं। तो उसके लिए दोबारा सेम वही मेथड, हम इसको कॉपी करेंगे और इसके आगे लगाएंगे और यहाँ पर हम जहाँ पे Step grow का नाम शुरू हो रहा है वहाँ हम Step grow लिख देंगे।
Step grow चलें आज की इस वीडियो के अंदर algrow decoding YT और step grow step grow step grow
अब यहाँ पे हमने आगे बोला जैसी, तो इसको दोबारा से हम कॉपी करते हैं और इसके आगे टेक्स्ट लगाते हैं। और कोशिश करें कभी भी आपका टेक्स्ट जो है वो दूसरी लेयर को क्रॉस ना करे। जैसे कि आप देख रहे हैं अब ये दो फुटेजेस के बीच में आ रहा है, मैं आपको प्ले करके समझा देता हूँ।
Video editing.
देखा, अब आप देखें ये मेरी दूसरी लेयर पे भी आ रहा है, तो इसको हम क्लिक करके सबसे पहले ऊपर वाले लेयर के बराबर कर लेते हैं ताकि ये लेयर को क्रॉस ना करे और बुरा ना लगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं जैसी। अब एक दफ़ा इसको सुन के देख लेते हैं।
Algrow decoding YT और Step grow जैसी वीडियो।
अब इसमें अभी भी कुछ मिसिंग लग रहा है क्योंकि थोड़ा सा ये जो जैसी है थोड़ा लेट आ रहा है, तो Step grow वाले को हम थोड़ा सा और छोटा कर देंगे और जैसी वाले को और ज़्यादा ड्रैग कर देंगे।
Algrow decoding YT और Step grow जैसी वीडियो algrow decoding YT और Step grow जैसी वीडियो।
तो यहाँ का हमारा टेक्स्ट का पोर्शन कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद हम जाते हैं लास्ट में, जहाँ पे हमने मजीद टेक्स्ट के लिए हमने थोड़ा सा स्पेस छोड़ा था, तो इसको हम यहाँ पे एक दफ़ा सुन लेते हैं हमने क्या बोला।
वो भी स्टेप बाय स्टेप।
तो यहाँ पे हम कह रहे हैं वो भी स्टेप बाय स्टेप।
भी स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे हमने लास्ट में बोला वो भी स्टेप बाय स्टेप, तो हमने ये यहाँ पे यही लिखना है। तो यहाँ पे हम जो है डार्क बैकग्राउंड के ऊपर लाइट बैक फॉन्ट हम यूज़ करेंगे। ऐड करने के लिए हम पहले वाले टेक्स्ट को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं अगेन और इसको आगे ड्रैग करके ले जाते हैं उस वाले हिस्से में जहाँ पे अपन दोबारा टेक्स्ट ऐड करना है। और जिस मेथड से हमने पिछले वाले पोर्शन के अंदर टेक्स्ट को ऐड किया है बिल्कुल सेम उसी मेथड से यहाँ पर भी टेक्स्ट को ऐड करेंगे और हमारा टेक्स्ट का काम कंप्लीट हो जाएगा। अब ये हो जाने के बाद अब हम यहाँ पे एक इफेक्ट को ऐड करते हैं ताकि हमारा जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा अलग लग रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा ब्लरी करेंगे। तो ब्लरी करने के लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ इफेक्ट्स के अंदर। इफेक्ट्स में जाने के बाद वीडियो इफेक्ट पे जाता हूँ। वीडियो इफेक्ट में जाने के बाद मैं यहाँ से एक ब्लर को ढूंढूंगा जो कि हमें मिलेगा लेंस के अंदर। अब लेंस के अंदर मैं यहाँ से एक ब्लर को ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पे देखिए हमें यहाँ पे हमारे मतलब का ब्लर मिल चुका है और ब्लर को हमने अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं।
भी स्टेप बाय स्टेप।
ठीक, अब हमारे यहाँ से ऐड हो चुका और इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे। स्टेप नंबर सिक्स है एडिंग ओवरलेज। तो एडिंग ओवरलेज के अंदर आज जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे ओवरले है। ओवरले का मतलब ये होता है कि आप कोई भी वीडियो के ऊपर दूसरी वीडियो पॉपअप करना या पिक्चर्स को पॉपअप करना या एलिमेंट्स को पॉपअप करना, वो ओवरलेज कहलाते हैं। तो हम यहाँ से सबसे पहले ओवरले पे क्लिक करते हैं, क्योंकि स्टार्ट के अंदर मैंने बोला था algrow, Decodingyt और Step grow, तो मैं इन तीन की पिक्चर्स या इनके लोगोज को जो है मैं यहाँ पे पॉपअप कराऊंगा ताकि लोगों को मालूम पड़े कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास काफ़ी कुछ मौजूद है। मैं यहाँ से एल्बम सेलेक्ट करता हूँ। मैंने पिक्सल लैब के अंदर बना के रखा हुआ है। अगर इस तरह की पिक्चर्स आप पिक्सल लैब में कैसे बना सकते हैं, अगर वो आप सीखना चाहते हैं तो मुझे बताएं, मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ से मैं तीन किस्म की पिक्चर्स को जो है यहाँ से इंपोर्ट करने वाला हूँ। अब इन तीनों को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, लेकिन इनको थोड़ा सा आगे कर दूंगा क्योंकि सबसे पहले algrow का नाम आया है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम algrow की जो इमेज है उसको पॉपअप कराएंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसको सबसे टॉप पे लेके आता हूँ मैं और इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देखें यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा जहाँ पे सर्कल मूव हो रहा है, वहाँ पे की फ्रेमिंग का। तो हम इसको सबसे पहले जूम आउट कर लेते हैं ताकि हमने ती, तीन लोगों यहाँ पे शो कराने हैं, तो उसके हिसाब से हम इसको साइज़ रखेंगे ताकि बाकी दो भी आ सकें। तो ये इतना साइज़ का बहुत है। तो मैं यहाँ पे प्लस यहाँ पर की फ्रेम को क्लिक करता हूँ और इसको बिल्कुल नीचे ले जाता हूँ ताकि ये जूम आउट हो जाए। जूम आउट करने के बाद, इसको फ्रेम से आउट करने के बाद अब यहाँ पे मैंने इसको प्लस की फ्रेम कर दिया है और इसको वहाँ तक प्ले करेंगे जहाँ पर इसको हमें लेकर जाना है। तो यहाँ पे मैंने इसको थोड़े से दस फ्रेम्स के लिए इसको प्ले किया और इसके बाद अब मैं इसको ऊपर की तरफ लेकर आऊँगा। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पे लेके आया हूँ। अब इसको प्ले करके देखते हैं तो ये की फ्रेम इसके ऐड हो चुके हैं।
Algrow L
जैसे कि आप देख रहे हैं algrow का नाम आते ही उसकी पिक्चर पॉपअप हो रही है।
L
अब यहाँ पे आगे Decodingyt का नाम आ रहा है, तो इसकी पिक्चर को हम जो है लोगों को आगे लेकर आते हैं वहाँ तक जहाँ तक कि Decodingyt का वो एक लोगो है।
Algrow
अब आया Decodingyt की बारी यहाँ से, तो Decodingyt का हम यहाँ तक सेलेक्ट कर लेते हैं। इसको भी सेम साइज़ करने के लिए हम इसको एक अंदाजे के मुताबिक इसके पीछे लेके जाके इसको जूम आउट करेंगे, यानी कि थोड़ा छोटा कर लेंगे। और इसके बाद हम इसको यहाँ पे एडजस्ट करने के बाद इसके भी हम की फ्रेम ऐड कर देंगे और इसको भी हम कहीं दूसरी साइड से इसको हम जूम इन कराएंगे पिक्चर के अंदर। तो थोड़ा सा प्ले करते हैं दस, दस फ्रेम के लिए।
decoding
अब डिकोडिंग का इसने बोला है, तो अब हम क्या करेंगे, डिकोडिंग का बोलने के बाद हम इसको हम नीचे लेकर आएंगे। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखें तो इसके अंदर एक नीचे अगर आप चेक करें यहाँ पर, तो ये फ्रेम ऐड हो चुके हैं। यहाँ पे इसके अंदर की फ्रेम ऐड हो गया। अब की, की फ्रेम को ऐड करने के बाद अब हम इसको यहाँ पे रोकते हैं ताकि ये इसके बराबर में आ जाए। अब इसको प्ले करके देखते हैं।
Algrow decoding YT Algrow
मुझे algrow की जो मूवमेंट है वो थोड़ी स्लो लग रही है, तो इसका यहाँ से की फ्रेम हटा देते हैं और थोड़ा सा इसको बैक करके अब इसका की फ्रेम लगाते हैं ताकि थोड़ा सा फास्ट लगे।
Algrow decoding YT YT decoding YT step
अब जहाँ पे Step grow का नाम ले रहे हैं, अब यहाँ पे हम चेक करते हैं 10 फ्रेम 20 फ्रेम, यानी कि एक सेकंड के बाद 20 फ्रेम के ऊपर ये आ रहा है। तो अब हम यहाँ पे Step grow की यहाँ पे इमेज जो है वो लेकर आते हैं। ये देखें एक सेकंड के बाद अगर आप यहाँ पे इस जगह पे देखें, एक सेकंड के बाद 20 फ्रेम पे था
step grow step
तो Step grow वाले पे जाके अब हम यहाँ पे इसको जूम आउट करेंगे और इसको भी उतना ही साइज़ में लेके आएंगे जितने बाकी हैं। अब यहाँ पे लाने के बाद इसका हम सबसे पहले की फ्रेम ऐड करते हैं और इसको हम, अ, दूसरी डायरेक्शन से हम लेकर आएंगे। सारे अलग-अलग डायरेक्शन से आएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इसको थोड़ा सा प्ले करते हैं। प्ले करने के बाद अब इसको हम दोबारा इसकी पोजीशन पे लेकर आते हैं। अब इसको प्ले करके देखते हैं।
Algrow decoding YT और Step grow ने
अब यहाँ पे थोड़ा सा ये Step grow थोड़ा लेट आ रहा है, तो इसकी जो पिक्चर है इसको थोड़ा सा ड्रैग करके बैक की तरफ लेके जाएंगे।
Algrow decoding YT और Step grow ने
अच्छा, अब इसको हम दोबारा प्ले करके देखते हैं तो ये हमारी जो दूसरी एक ओवरले है, दूसरी जो हमारी फुटेज है उसके अंदर ये आ रहा है।
ने अच्छा
तो सबसे पहले हम अपने मोशन बैकग्राउंड को क्लिक करते हैं और ये अब अलाइनमेंट में आ गई सारी चीज़ें। अब यहाँ पे algrow, Decodingyt और Step grow की जो यहाँ पे हमें पिक्चर्स नज़र आ रही हैं इनको हम स्प्लिट कर देंगे सबको और इनके आगे के पार्ट जो हैं वो सारे हम डिलीट कर देंगे ताकि ये हमारे यहाँ पे एक जैसा आ सके।
ये देखिए अभी यहाँ पे सारा डिलीट हो चुके हैं। अब इसको प्ले करके देखते हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी
अब यहाँ पे algrow Decoding YT और Step grow ने बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब इसके बाद अगर हम चाहें तो इसके अंदर और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसको ऐड करने से पहले मैं यहाँ पे एक और ओवरले है उसको ऐड करता हूँ, जो कि डस्ट इफेक्ट है, जो कि मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर यूज़ करता ही हूँ। ये हमारा डस्ट इफेक्ट आ गया। इसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करके थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं ताकि हमारी पूरी वीडियो के ऊपर आ जाए। लेकिन इससे अब हमारी वीडियो छुप गई है तो हम इसको क्लिक करके अब हम इसके ऊपर ब्लेंड पे क्लिक करते हैं। ब्लेंड पे क्लिक करने के बाद लाइटिंग पे क्लिक करते हैं और इसको अपने हिसाब से हम कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन मुझे ओके लग रहा है। तो अब इसको एक दफ़ा प्ले करके देखते हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी Video editing के
अब आपने देखा यहाँ पे हमारा एक डस्ट इफेक्ट आ चुका है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ये आपकी जो पिक्सल्स क्वालिटी होती है उसको भी गिरने नहीं देता। तो इसको हम दोबारा इसको क्लिक करते हैं। अब इसको दोबारा एक दफ़ा फिर कॉपी करते हैं ताकि आगे का कुछ हिस्सा जो है वो रह रहा है तो वो भी पूरा हो जाए। ये ज़रूरी नहीं है कि आप हर वीडियो में लगाएं, मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं लगाता हूँ। अब मैं अपनी लास्ट वाली स्टॉक फुटेज को क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इस डस्ट इफेक्ट को भी क्लिक करता हूँ, स्प्लिट करके इस इफेक्ट को मैं डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पे हमारा ये पार्ट कंप्लीट हो गया। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पे। स्टेप नंबर सेवन है ट्रांजिशंस। अब हम अपनी वीडियोस के अंदर ट्रांजिशंस को लगाएंगे ताकि हमारी वीडियो के अंदर थोड़ी सी और जान आ सके। तो जैसे कि आप यहाँ पे छोटे छोटे माइनस स्टेप के आप देख रहे हैं, जहाँ पे हमारी एक फुटेज खत्म होकर दूसरी शुरू होती है तो उसके बीच में एक माइनस स्टेप का एक सिंबल आ रहा है, इसको हम क्लिक करेंगे और यहाँ से अपनी मर्ज़ी के जो भी आपको यहाँ पे ट्रांजिशंस अच्छे लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ज़्यादातर आप देखते हैं आजकल कैमरा इफेक्ट और दूसरे ग्लिच वगैरह यूज़ होते हैं, जो कि मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर यूज़ किया था। तो यहाँ से सबसे पहले कैमरा इफेक्ट को बनाने के लिए ये वाइट फ्लैश लिखा हुआ आ रहा है, इसको आप क्लिक करें और यहाँ से इसकी थोड़ी सी ओपेसिटी या फिर इसका टाइमिंग जो है थोड़ा सा कम कर लें और टाइमिंग को कम करने के बाद ओके कर दें। तो आप थोड़ा सा प्ले करके देखते हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी वीडियो एडिट
तो यहाँ पे देखते हैं एक फ्लेयर आया है। उसके बाद हम दूसरे वाले को क्लिक करते हैं। मैं अलग अलग इस पर ट्रांजिशन इसलिए देता हूँ ताकि थोड़ा सा वो एक यूनिक सा लगे, लोग बोर ना हो जाएं। स्टार्टिंग के अंदर मैं एक ही जैसे ट्रांजिशन और एक ही जैसे साउंड इफेक्ट लगाता था, इससे लोग बोर हो जाते थे। तो इसको थोड़ा सा अलग अलग करके साउंड इफेक्ट देते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ब्लैक स्मोक वाला भी बीच में एक दफ़ा दिया था, जिसके ऊपर मैंने थोड़ा सा अलग टाइप का एक साउंड इफेक्ट दे के इसके अंदर जान आ गई थी। तो इसको हम क्लिक करते हैं, थ्री तीन सेकंड पे इसको मैं इसका टाइमिंग सेट करता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ। और इस, इसी तरह से मैं तमाम के अंदर अलग अलग किस्म के थोड़े से इफ़ेक्ट्स देता हूँ। लाइट इफ़ेक्ट्स हैं, बेसिक्स हैं, ग्लिच हैं, जो आपको अच्छा लगे आप वो इसमें सेलेक्ट करें।
अब हमारे यहाँ पे ट्रांजिशंस कंप्लीट हो चुके हैं। एक दफ़ा इसको दोबारा प्ले करके चेक कर लेते हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी Video editing के ज़रिए न सिर्फ़ अपने चैनल को वायरल किया, बल्कि
अब हमारे यहाँ पे सारे ट्रांजिशन ऐड हो चुके हैं। अब इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। स्टेप नंबर एट है साउंड इफेक्ट। अगर आप अपनी वीडियो के अंदर जान डालना चाहते हैं तो आपको अच्छे साउंड इफेक्ट्स का इस्तेमाल ज़रूर करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ओवरलेज और ट्रांजिशंस वगैरह, टेक्स्ट वगैरह सब कुछ यूज़ किया गया है। अगर आप चाहते हैं ये इसमें एक वाइब आए और देख के कुछ फीलिंग आए और देख के लोगों को अट्रैक्शन हो, तो आपको साउंड इफेक्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन साउंड इफेक्ट भी आपको अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग ही लगाने होंगे। तो जितने भी साउंड इफेक्ट या मटेरियल का इस्तेमाल मैं इस वीडियो में कर रहा हूँ वो मैं आपको लिंक दे के प्रोवाइड कर दूंगा ताकि वो सब कुछ आप यूज़ करें। सबसे पहले हम जाते हैं अपने इस साउंड इफेक्ट के लिए जो हमने यहाँ पे ओवरलेज लगाए हैं। तो इसके लिए मैंने एक साउंड इफेक्ट यूज़ किया था धम धम का, तो वो यूज़ करते हैं। तो उसके लिए मैं ऑडियो में जाता हूँ, वो मेरे पास अलग से डाउनलोडेड है। तो यहाँ पर आते हैं और यहाँ से जाके वो वाला साउंड इफेक्ट उठाते हैं। हम यहाँ से ये वाला साउंड इफेक्ट इसमें यूज़ कर लेते हैं। अभी हमारा ये साउंड इफेक्ट यहाँ पे लग चुका है। अब इसको कॉपी करेंगे और बाकी पे भी साथ में लगाएंगे।
Algrow डिकोडिंग
थोड़ा सा स्लाइड करेंगे जहाँ पे हमारा जो इफेक्ट है, जो हमारी ओवरले वो आती हुई नज़र आएगी, वहाँ पे जाकर हम इसको पेस्ट कर देंगे, जैसे कि यहाँ पे। अब देख लें
Algrow Decoding YT और Step grow ने,
लेकिन इसके अंदर साउंड बहुत ज़्यादा है तो इसका साउंड भी कम करना पड़ेगा ताकि इरिटेशन ना हो। तो इनको हम 50% पे साउंड इसका कर देते हैं। उसके बाद हमारा ये ट्रांजिशन आ रहा है जो कि एक कैमरा इफेक्ट है। तो इसके लिए हम हमारे पास capcut के अंदर खुद से कुछ साउंड इफेक्ट मौजूद है, तो हम इफ़ेक्ट्स को क्लिक करते हैं और यहाँ से मैंने इसको अंदर अपने फेवरेट में इस्तेमाल किया हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे जाके कैमरा शटर लिख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए आपको ये नज़र आ रहा है कैमरा शटर टू, आप इसको क्लिक करेंगे और इसको अपनी वीडियो में ऐड कर देंगे और जितना आपको साउंड इफेक्ट चाहिए आप उतना रखेंगे, बाकी डिलीट कर देंगे। आपको ये देखना होगा कि आपका साउंड इफेक्ट परफेक्टली वर्क करे। स्प्लिट करके डिलीट कर दिया, अब तक तो आपको समझ आएगी होगी कि स्प्लिट और डिलीट कैसे होता है।
Step grow ने अच्छी वीडियो एडिट,
लेकिन इसके अंदर साउंड बहुत ज़्यादा है तो इसका वॉल्यूम कम करते हैं ताकि इरिटेट ना करे।
ने।
पहले मैं ये मिस्टेक्स अपनी वीडियो में कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देखिए अब ये स्मोक इफेक्ट है, तो ज़रूरी नहीं है कि मैं स्मोक वाला ही इसके अंदर कुछ लगाऊँ। मैं साउंड में जाता हूँ, मेरे पास जो कुछ अपनी डिवाइस में सेव है, मैं जाके वहाँ से इफेक्ट इसके साथ कुछ मैच करने की कोशिश करता हूँ, जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी किया था।
हम ये वाला साउंड इफेक्ट यहाँ पे लगाते हैं और इसको सुन के देखते हैं।
ज़रिए ना सिर्फ
तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन इसका भी थोड़ा सा साउंड कम कर लेते हैं ताकि इरिटेट ना करे।
ना सिर्फ एडिटिंग के ज़रिए ना सिर्फ अपने
तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इसका जो एम्प्टी हिस्सा है इसको हम थोड़ा सा ड्रैग करके कट कर देते हैं और इसके बाद अगला हम साउंड इफेक्ट देखते हैं कैसा ये थोड़ा सा जूम इन टाइप का है, तो इस पर वुश अच्छी लगेगी। तो अगेन हम जाते हैं ऑडियो में और इफेक्ट्स के अंदर, तो इसके खुद के इफेक्ट्स जो है वुश के हम वो यहाँ से लगाते हैं। यहाँ पे रैपिड वुश है, मुझे अच्छा लग रहा है, इसको प्लस पे क्लिक करते हैं
को वायरल किया,
लेकिन थोड़ा सा ये बाद में आ रहा है, इसको थोड़ा सा पीछे करते हैं।
अपने चैनल को वायरल किया।
और इसके बीच में अगर आप देखें तो ये नंबर बढ़ते हुए जा रहे हैं, तो हमें ये नंबर के ऊपर भी हमें एक साउंड इफेक्ट लगाना चाहिए। तो जहाँ से ये नंबर स्टार्ट हो रहे हैं यहाँ पे लाके रोकते हैं, इफेक्ट्स में जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं टेक्स्ट, और यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा सबसे पहले वाला टेक्स्ट अपीयर ऑन स्क्रीन, इसको क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप सुने,
ना सिर्फ अपने चैनल को,
लेकिन इसका भी साउंड कम करते हैं, अदरवाइज ये इरिटेशन करेगा हमें।
ना सिर्फ अपने चैनल ना सिर्फ अपने चैनल को ना सिर्फ अपने चैनल को
और इसके बाद अगर देखें तो हमारा जो अगला विजुअल है उसके अंदर भी हमें कुछ इसी तरह का साउंड इफेक्ट चाहिए, क्योंकि उसमें भी नंबर बढ़ रहे हैं। लेकिन उससे पहले हम अपना ये साउंड इफेक्ट यहाँ पे लाके थोड़ा सा छोटा कर लेंगे ताकि ये लेयर से बाहर ना निकले। अब इसको सुन के देख लेते हैं।
के ज़रिए ना सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हजार
लेकिन जहाँ पे आके ये ख़त्म हो रहा है तो यहाँ पे हम एक तरह का जैसे गेम के अंदर विनिंग का एक साउंड इफेक्ट होता है वो हम लगाने की कोशिश करेंगे। अगर हमें यहाँ पर इसकी गैलरी से कोई अच्छा साउंड इफेक्ट नहीं मिलता तो मेरे पास साउंड के अंदर भी साउंड इफेक्ट रखे हुए हैं, मैं वहाँ से जाके एक साउंड इफेक्ट ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास एक साउंड इफेक्ट मौजूद है, इसको प्ले करके चेक करते हैं।
के अंदर हज़ारों के अंदर
और ये साउंड इफेक्ट काफ़ी सही लग रहा है मुझे, इसका थोड़ा सा वॉल्यूम कम कर लेता हूँ ताकि इरिटेट ना करे।
के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए। ना सिर्फ अपने चैनल को वायरल किया बल्कि हज़ारों के अंदर सब्सक्राइबर भी हासिल किए। तो चलें
यहाँ से भी हमने एक वुश का इफेक्ट लगाएंगे इस वाली ट्रांजिशन के ऊपर। तो यहाँ पे इफेक्ट में जाते हैं और एक और वुश हम यहाँ से ढूंढते हैं।
और इसको यहाँ पे लगा देते हैं।
चलें आज की तो चलें आज
लेकिन इसका भी साउंड थोड़ा सा कम कर लेते हैं।
चलें।
इसी तरह से हम सबके ऊपर अलग अलग साउंड इफेक्ट लगाते हैं ताकि अलग अलग साउंड इफेक्ट का फ़ायदा ये है कि हमारी ऑडियंस बोर नहीं होगी। अगर हम एक ही जैसे साउंड इफेक्ट लगाते हैं तो ऑडियंस जो है वो इरीटेट हो जाती है। ये मैंने अपनी पहली एक वीडियो में कर चुका हूँ, वो वीडियो बहुत आउट क्लास थी, लेकिन उसके ऊपर थोड़ा सा रिटेंशन कम आया। उसकी वजह यही साउंड इफेक्ट थे, क्योंकि इनका वॉल्यूम भी ज़्यादा था और सारे साउंड इफेक्ट एक जैसे थे। तो थोड़ा सा इसको आगे जाके और साउंड इफेक्ट लगाते हैं। अरे सारे साउंड इफेक्ट लग चुके हैं। स्टेप नंबर नाइन है background music and trust me ये आपकी वीडियो को बर्बाद भी कर सकता है और आपकी वीडियो को वायरल भी कर सकता है। एक अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक आपकी वीडियो को काफ़ी हद तक इन्हेंस करता है, वहीं पे एक रॉन्ग बैकग्राउंड म्यूजिक आपकी वीडियो को बर्बाद भी कर देते हैं। तो इसका प्रूफ देखें आप इस वीडियो में। देखा कैसे एक बेकार सा बैकग्राउंड म्यूजिक वीडियो को बर्बाद कर सकता है और वहीं पे एक अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक वीडियो को परफेक्ट बना सकता है। तो मैं कुछ बैकग्राउंड म्यूजिक्स ऐसे हैं जो मेरे पास मौजूद हैं, जो मुझे लगते हैं कि बहुत ही अच्छे हैं, वो भी मैं आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके वो सारे बैकग्राउंड म्यूजिक आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो को इन्हेंस कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं, हम अपनी इस वीडियो के नीचे एक बैकग्राउंड म्यूजिक लगा देते हैं।
Algrow decoding YT और Step grow अच्छी Video Editing.
कोशिश करें एक बैकग्राउंड म्यूजिक लगाने के बाद उसका वॉल्यूम थोड़ा लो ही रखें, ताकि जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा उससे आपकी वीडियो में इरिटेशन बढ़ जाएगी। आपकी आवाज़ अगर क्लियर नहीं आती तो आपकी वीडियो बेकार हो सकती है। इसलिए कोशिश करें आपकी वॉइस के टेन परसेंट आपका जो म्यूज़िक वॉल्यूम है वो होना चाहिए। यानी कि अगर हंड्रेड परसेंट आपकी वॉइस है तो उसमें हंड्रेड परसेंट में सिर्फ टेन परसेंट ही आपका म्यूज़िक होना चाहिए।
Algrow decoding YT और Step grow ने अच्छी वीडियो
और इसके बाद हमारी वीडियो होती है कंप्लीट।
ये है step number ten bonus effect.
और इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से अपनी वीडियो के अंदर Step grow ने अपनी जैसे लास्ट वीडियो के अंदर एक इफेक्ट क्रिएट किया था अर्जेंसी का, वो आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आप जाएंगे यहाँ से स्टिकर्स के अंदर, और स्टिकर्स में जाने के बाद जो इनके हॉट स्टिकर्स हैं इसको आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये स्टिकर्स मिल जाएंगे। थोड़ा सा यहाँ पे ढूंढना पड़ता है। तो ये देखिए, ये हमें अर्जेंसी स्टिकर यहाँ पे एक मिल रहा है।
Algrow decoding YT और Step grow ने अच्छी
तो इसको हम सेलेक्ट करने के बाद इस स्टिकर को हम इसको पलट देंगे, यानी कि रोटेट कर देंगे।
इस इफेक्ट के साथ आपकी वीडियो में थोड़ा सा एक अर्जेंसीपन लग, इसके बाद एक हल्का सा हम शेक इफेक्ट देंगे। पहले इसको हम पूरी अपनी वीडियो पे कंप्लीट कर लेते हैं। अब हम इसके अंदर एक शेक इफेक्ट देंगे। तो इसके लिए हम जाएंगे इफेक्ट्स के अंदर, यहाँ से जाएंगे हम वीडियो इफेक्ट के अंदर, और वीडियो इफेक्ट के अंदर अगर आप देख रहे हैं तो ये यहाँ पे ट्रेंडिंग में ही शेक इफेक्ट आ रहा है।
Algrow Decoding YT और Step grow ने।
तो इसको सिलेक्ट करने के बाद आप इसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना शेक इफेक्ट चाहिए, इंटेंसिटी क्या हो, इसकी स्पीड क्या हो।
Algrow Decoding Y Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी Video Editing.
और आप इसको ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि इसका ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, यानी कि पूरी मेन वीडियो पे हो या फिर ऑल वीडियोस पे हो या ओवरले पर हो या कहाँ पर होना चाहिए। तो हम इसको ऑल वीडियो पे कर देते हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी Video Editing.
और इस इफेक्ट को भी हम ड्रैग करके फुल वीडियो पे लगा देते हैं। तो एक मरतबा फिर देख लेते हैं, हम यहाँ पे Step grow का जो अर्जेंसी शेक इफेक्ट है वो हम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं।
Algrow Decoding YT और Step grow ने अच्छी Video Editing के जरिए न सिर्फ अपने चैनल को।
तो अब हमारी वीडियो बन के तैयार हो चुकी है। तो इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमारी वीडियो तैयार होके कैसी लगती है।